नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर जयप्रकाश एजुकेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गुप्त साम्राज्य के बारे में और उसमें शासकों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, गुप्त साम्राज्य के पहले जो विशाल साम्राज्य था वो मौर्यों का था, ठीक है। मौर्यों के पतन के बाद अनेक छोटे-छोटे राजाएं आए, जैसे कुषाण हो गए, ठीक है। ये सभी छोटे-मोटे राजाएं आए और इन्होंने शासन किया, शासन की गद्दी को संभाला। उसके बाद विशाल साम्राज्य स्थापित कब हुआ? जब गुप्त साम्राज्य का उदय हुआ। इसका उदय चौथवीं, ठीक है, चौथवीं शताब्दी में उदय हुआ गुप्त साम्राज्य का। और गुप्त साम्राज्य का आरंभ बिहार और उत्तर प्रदेश में हुआ, ठीक है। बिहार और उत्तर प्रदेश में इसका शासन आरंभ हुआ। और जो गुप्त थे, संभवतः ये कुषाणों के सामंत थे, ठीक है। सामंत का अर्थ होता है किसी के अधीन शासन करना, ठीक है। तो कुषाणों के सामंत थे गुप्त। बाद में अपनी शक्तियों को बढ़ाकर ये स्वतंत्र हो गए। अब दोस्तों, गुप्त साम्राज्य के जानकारी के साधन कौन-कौन से हैं, हमें कैसे पता चलता है गुप्तों के इतिहास के बारे में? तो देवी चंद्रगुप्तम और कामसूत्र मुद्रा राक्षस, ये सभी साहित्यिक, साहित्यिक स्रोतों द्वारा हमें गुप्तों की जानकारी प्राप्त होती है। और अनेक लेख हैं, जैसे प्रयाग प्रशस्ति, एरण अभिलेख जो भानुगुप्त का है, इन दोनों से भी हमें गुप्तों के शासन के बारे में जानकारी मिलती है। दोस्तों, अनेक मुद्राएं हैं, यानी सिक्के, अनेक ऐसे सिक्के हैं जो गुप्तों के इतिहास के बारे में उस पर प्रकाश डालने का काम करते हैं। मुद्राओं से गुप्तों के व्यापार की सूचना मिलती है कि वहाँ पर व्यापार होता था। साथ ही साथ आर्थिक संपन्नता की भी सूचना मिलती है। दोस्तों, गुप्त काल को स्वर्ण युग, स्वर्ण काल कहा गया है, ठीक है। आर्थिक संपन्नता कैसे पता चलती थी? यदि किसी शासक के शासनकाल में अधिक सोने के सिक्के मिलते थे, ठीक है, अधिक सोने के सिक्के मिलते थे तो उसको बहुत ही आर्थिक संपन्न समझा जाता था। यदि सिक्कों में किसी प्रकार की मिलावट या गिरावट आ जाती थी तो उसको आर्थिक संपन्न नहीं समझा जाता था। तो सिक्के भी हमें कई प्रकार की सूचना देते हैं। जो गुप्त थे उनके जाति के बारे में अनेक मतभेद हैं। अनेक इतिहासकारों का ये मानना है कि गुप्त शूद्र थे, लेकिन अनेक और भी इतिहासकार थे जो ये समझते थे कि गुप्त वैश्य जाति के थे।
अधिकार, अधिकांश जो इतिहासकार हैं उनका यही मत है कि गुप्त वैश्य जाति के थे। ठीक है, तो दोस्तों जो गुप्त शासकों में सबसे पहली बात करेंगे हम श्री गुप्त की करेंगे, जिसका शासनकाल 275 से 280 ईस्वी तक था। दोस्तों गुप्त साम्राज्य का जो संस्थापक है वो है श्रीगुप्त। एग्जाम्स में पूछा जाता है कि गुप्त, गुप्त साम्राज्य के संस्थापक का क्या नाम है, तो श्रीगुप्त गुप्त वंश का संस्थापक था। प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रलेख अभिलेख से श्रीगुप्त को आदि राजा कहा गया है। श्रीगुप्त के समय में महाराज उपाधि सामंतों को दी जाती थी। श्रीगुप्त को महाराज की उपाधि मिली थी और ये उपाधि उस समय सामंतों को दी जाती थी। क्यों? क्योंकि ये कुषाणों के अधीन शासन करते थे। ठीक है, तभी इनको महाराज की उपाधि प्रदान की गई थी। अब चीनी यात्री इत्सिंग, इनका क्या मानना था कि मृग विशाखन में श्रीगुप्त ने एक मंदिर का निर्माण करवाया था और इसी मंदिर के व्यय में चौबीस गांव, चौबीस गांव इसने दान में दिए थे। गुप्त नाम की दो मुद्राएं मिली हैं। ठीक है, गुप्त नाम की दो मुद्राएं मिली हैं। एक उनकी जो भाषा है वो संस्कृत और प्राकृत दोनों की मिश्रित भाषा है। मुद्राओं, एक मुद्रा पर गुप्तस्य लिखा गया है और दूसरी मुद्रा में जो संस्कृत में है उसमें श्री गुप्तस्य लिखा हुआ है। तो इतिहासकारों का ये अनुमान है कि ये श्री गुप्तस्य और गुप्तस्य ये श्री गुप्त ही है। श्रीगुप्त ने महाराज की उपाधि धारण की थी जो उस समय सामंतों को मिलती थी। संभवतः ये लिच्छवियों के सामंत थे। कुछ का ये मानना था कुषाणों के, तो अनेक का ये भी मानना था कि श्रीगुप्त लिच्छवियों का सामंत था। अब दोस्तों जो दूसरा गुप्त शासक हुआ उसका नाम था घटोत्कच। घटोत्कच श्रीगुप्त का बेटा था, पुत्र था और ये 280 में उत्तराधिकारी बनता है। घटोत्कच का विवाह मधुमती नामक कन्या से होता है और प्रभावती गुप्ता का जो पूना ताम्रलेख है उसमें घटोत्कच को गुप्ताधिराज और प्रवरसेन द्वितीय के रिद्धिपुर ताम्रलेख पत्र में गुप्ता नामादि राजा कहा गया है। तो घटोत्कच के बारे में बहुत कुछ जानकारी हमें नहीं मिलती है। घटोत्कच इसने भी महाराज की उपाधि धारण की थी। अपने पिता के बाद शासन की गद्दी पर ये बैठता है, मधुमती नामक कन्या से विवाह करता है। ठीक है, घटोत्कच 319 ईस्वी तक शासन करता है और ये अपने पिता की तरह महाराज की उपाधि धारण की थी। गुप्त संवत एक सौ इक्यावन के सूपिया लेख में गुप्त वंश को घटोत्कच वंश कहा गया है। दोस्तों देखिए, जो गुप्त वंश का एक सौ इक्यावन सूपिया लेख है, इसमें गुप्त वंश को घटोत्कच वंश कहा गया है। अब दोस्तों बात करते हैं जो तीसरा गुप्त शासक था, जिसका नाम था चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम 319 से 335 ईस्वी तक शासन की गद्दी पर बैठता है और घटोत्कच के बाद यही बनता है तीसरा गुप्त वंश का शासक। और दोस्तों ये जो चंद्रगुप्त प्रथम थे, ये गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक थे। वास्तविक क्यों थे? क्योंकि ये बहुत शक्तिशाली थे। पहले के जो दो थे वो शक्तिशाली नहीं थे, उन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार नहीं किया। लेकिन जो चंद्रगुप्त थे उन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया और सबसे पहले महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। चंद्रगुप्त का विवाह लिच्छवी गणराज्य के राजकुमारी कुमार देवी के साथ होता है और जब इनका विवाह हो जाता है तो इसकी सूचना हमें कहाँ से मिलती है? राजा रानी प्रकार के सिक्के से मिलती है। और इस प्रकार के लगभग 25 सिक्के मिले हैं गाजीपुर, टांडा यानी अंबेडकर नगर, मथुरा, वाराणसी, सीतापुर से पाए गए हैं। तो दोस्तों ये जो चित्र आपको दिख रहा है ये राजा रानी प्रकार के ही सिक्कों का है। इसका जो मुख्य भाग है उस पर चंद्रगुप्त और कुमार देवी के चित्र बने हुए हैं और जो इसका पीछे का भाग है उस पर एक लेख उत्कीर्ण है, साथ ही सिंहवाहिनी देवी की आकृति भी बनी हुई है। देखिए इस सिक्के में दिख रहा है ना, यहाँ पे लिच्छवी लेख लिखा हुआ है और सिंहवाहिनी देवी की फोटो दिख रही है। ठीक है दोस्तों, हेमचंद्र राय चौधरी का ये कथन है कि जैसे बिंबिसार ने अनेक रानियों से विवाह कर अपने साम्राज्य का विस्तार किया था, तो उन्होंने ये कहा कि चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह कर द्वितीय मगध साम्राज्य की स्थापना की, क्योंकि वही सिस्टम यहाँ भी ये अपना लिया चंद्रगुप्त। तो हेमचंद्र राय चौधरी ने कह दिया कि भैया ये तो दूसरा मगध साम्राज्य की स्थापना कर दिया है। ठीक, और वैवाहिक संबंध द्वारा वैशाली का लिच्छवी राज प्राप्त कर लिया। लिच्छवी और गुप्त वंश में वैवाहिक संबंध से दोनों राज्य एक हो गए थे और ये शक्तिशाली हो गए थे। चंद्रगुप्त प्रथम ने कौशाम्बी तथा कौशल के राजाओं को जीतकर अपने में मिला लिया और अपनी राजधानी पाटलिपुत्र में स्थानांतरित की।
चंद्रगुप्त ने 219 ईस्वी में, कब? 219 ईस्वी में एक नया संवत चलाया जिसका नाम था गुप्त संवत। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, गुप्त संवत का डेट। गुप्त संवत कब चलाया गया? 319 ईस्वी में। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा। गुप्त संवत और शक संवत, शक संवत 78 में चला था। इन दोनों के बीच जो वर्षों का अंतर है वो 240 वर्षों का अंतर है। अल-बरूनी ने बताया है कि ये शक संवत और गुप्त संवत की तरह 241 वर्ष उपरांत प्रारंभ होता है। चंद्रगुप्त ने अपने शासन के अंतिम काल में अपने पुत्र समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी बना दिया और खुद संन्यास ग्रहण कर लिया। दोस्तों, चंद्रगुप्त ने अपने साम्राज्य का अधिकतम विस्तार किया। उसके बाद ये अपने पद से हट जाता है और अपने पुत्र समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी बना देता है, खुद संन्यास ग्रहण कर लेता है। अब बात करते हैं समुद्रगुप्त की। तो 335 ईस्वी में ये शासन की गद्दी पर बैठता है और दो सौ, तीन सौ अस्सी ईस्वी तक ये शासन करता है। दोस्तों, समुद्रगुप्त को महाराजा धीराज साथ ही साथ पराक्रमांक की उपाधि मिलती है और स्मिथ महोदय ने तो इन्हें भारत का नेपोलियन भी कहा है। भारत का नेपोलियन कहने का कारण ये था कि समुद्रगुप्त ने दक्षिणापथ अभियान कर कर, आर्यावर्त का अभियान कर अपने साम्राज्य को बहुत ही विशाल बनाया, इसीलिए स्मिथ ने इन्हें भारत का नेपोलियन कहा है। समुद्रगुप्त की राजधानी पाटलिपुत्र थी और इनके जो दरबारी कवि थे हरिषेण, हरिषेण कौन थे? समुद्रगुप्त के दरबारी कवि, और इन्हीं की रचना है प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति को हरिषेण द्वारा रच-, रचना है इनकी, और यही है, देखिए प्रयाग प्रशस्ति यही है, इसी पर लेख उत्कीर्ण है। प्रयाग प्रशस्ति पहले कौशाम्बी में थी, लेकिन बाद में अकबर इसे इलाहाबाद में लेते आया। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति की जो शैली है वो चंपू शैली है। एग्जाम में पूछे जाते हैं कि प्रयाग प्रशस्ति किस शैली में है, तो चंपू शैली में है। प्रयाग प्रशस्ति पहले कौशाम्बी में थी, फिर इलाहाबाद आई, और इसमें अधिकतर समुद्रगुप्त की उपलब्धियां और उसके विजयों का उल्लेख किया गया है। प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को महादेवी कुमार देवी के गर्भ से उत्पन्न तथा लिच्छवी दौहित्र कहा गया है।
राजा के साथ साथ वो कवि और संगीत का संरक्षक भी था। जो समुद्रगुप्त था वो कविताएं भी लिखता था, साथ ही साथ उसे वीणा बजाना बहुत पसंद था, इसीलिए उसे कविराज भी कहा जाता है। समुद्रगुप्त को कविराज भी कहा जाता है। अब उसने अनेक अभियान चलाए, जैसे प्रथम आर्यावर्त अभियान जो था, इसमें समुद्रगुप्त ने तीन राजाओं को पराजित किया, अच्युत, नागसेन और कोतकुलज। इन तीन राजाओं को पराजित करने के बाद समुद्रगुप्त ने दक्षिणी अभियान शुरू किया और इस दक्षिणी अभियान में समुद्रगुप्त ने बारह राजाओं को पराजित किया। जब उसने दक्षिणी अभियान को पूरा कर लिया तो उसने फिर से दूसरा आर्यावर्त अभियान को चलाया और इस अभियान में समुद्रगुप्त ने नौ राजाओं को पराजित किया। तो इतनी ज़्यादा विजय इसने की थी समुद्रगुप्त ने, और इसका जो साम्राज्य था बहुत ही विशाल रूप ले लिया था। समुद्रगुप्त का साम्राज्य हिमालय से दक्षिण में विंध्य पर्वत तक और पूरब में बंगाल की खाड़ी से पश्चिम में मालवा तक विस्तृत हो चुका था। तो देखिए उसका जो साम्राज्य था वो उत्तर में हिमालय, दक्षिण में इसका विंध्य पर्वत, पूरब में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में मालवा तक स्थित हो चुका था। तो एक विशाल साम्राज्य की स्थापना का श्रेय समुद्रगुप्त को जाता है। समुद्रगुप्त के बाद हम बात करेंगे रामगुप्त की। दोस्तों ये जो रामगुप्त हैं इनके बारे में इतिहास बहुत ही मौन है और इसमें बहुत ही ज़्यादा विवाद है, तो इसीलिए इसकी ऐतिहासिकता को हम जानते हैं। समुद्रगुप्त के दो पुत्र थे, एक का नाम रामगुप्त था और एक का नाम चंद्रगुप्त द्वितीय था। चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। दोस्तों रामगुप्त बड़ा भाई था चंद्रगुप्त का। जब उसका पिता यानी समुद्रगुप्त मर जाता है तब राजगद्दी पर रामगुप्त बैठता है, लेकिन ये बहुत ही कमज़ोर और कायर किस्म का इंसान होता है। इसकी पत्नी का नाम ध्रुव देवी रहता है और रामगुप्त तो नपुंसक रहता है। इसकी पत्नी इससे बहुत ही दुखी रहती है। फिर इसके साम्राज्य पर शक राजा ने आक्रमण कर दिया और इसमें रामगुप्त पराजित हो गया। जब रामगुप्त पराजित हो गया तो शकराज ने ध्रुव देवी को कैद कर लिया। ये सबको देखकर जो छोटा भाई था उसका चंद्रगुप्त द्वितीय, ये बर्दाश्त नहीं कर पाता है, तो ये शकराज को मारने के लिए उसके शिविर में जाता है और उसकी हत्या कर देता है। जब शकराज की हत्या करके अपने साम्राज्य को ये बचा लेता है, फिर ये आ आकर अपने बड़े भाई रामगुप्त की भी हत्या कर देता है। तो देखिए कितना जहुआ रहता है ये चंद्रगुप्त द्वितीय।
ठीक है, ramgupta इसका बड़ा भाई रहता है, लेकिन इसकी हत्या कर देता है और खुद शासन की गद्दी पर बैठ जाता है। सिर्फ हत्या ही नहीं करता दोस्तों, ये इसकी पत्नी ध्रुव देवी को खुद अपनी बना लेता है, उससे विवाह कर लेता है और गुप्त वंश का शासक बन जाता है। तो दोस्तों ramgupta नपुंसक रहता है, इसके कारण उसका भाई हत्या कर देता है और अपने भाई की जो पत्नी रहती है ध्रुव देवी, इससे विवाह कर गुप्त वंश का एक शासक बन जाता है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में बताएंगे और गुप्त साम्राज्य को पूरा करेंगे। दोस्तों चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा।